उमपरकास रेगर आतमत्या मामले में भीम आरवी के प्रमुकाजाद समाज पार्टिय देक्ष चंदर सेकर आजाद का भड़ा बयान 40 गंटे भी जाने के बाद भी एक आरोफी गिरपतार नगी हुआ चंदर सेकर आजाद ने गेलोज सरकार पर सादा जमकर निसाना उन्होंने का कि गेलोज सरकार ने पिडित परिवार की इतनी देर बाद भी सुद नहीं लिये देश के बहुजन समाज को गेलोज सरकार का चाल चरितर देख लेना चाहिए उन्होंने का कि ओमपरकास रेगर आतमत्या मामले में 40 गंटे अब तक हो चुके हैं और धर्णा प्रतसन के बावजुद भी पुलिस से एक अपरादी गरपतार नहीं हुआ है गेलोट सरकार की तरफ से कोई नमानदा आकर पिडित परिवार की सुद नहीं ले रहा चंदर से करने ट्वीटर पर जानकारी देते भी लिका कि भाई ओमपरकास ने न्याय के खिलाप लड़ते वे एक नमबर को बलिदान दे दिया था 40 गंटा से भी ज़्यादा समय बीच जाने के बाद अभी तक एक भी आरोपी गिरपतार नहीं हुआ है और नहीं सरकार ने पीडित परिवार की कोई सुद लिये राजस्तान की कॉंग्रेस की गैलोज सरकार के न्याय चरित्र को आज पूरे देश के भाउजन समाज को देख लेना चाहिए दरसल आपको बताते कि रूपनगड के नो सल गाओं के अंतरकत रहने वाले उपरकास राज रेगर ने आपको बताते कि अत्थमत्या कर लीते उस मामले को लेकर लगातार अपडेट